ऊर्जा की कमी से जूझ रहे Pakistan को रूस कच्चा तेल देने पर राजी तो हो गया है, लेकिन उसे शक है कि Pakistan तेल समझौते को लेकर गंभीर नहीं है। विश्वास की इस कमी को पाटने के लिए रूस ने Pakistan से कहा है कि पहले वो उससे कच्चे तेल का एक ही कार्गो आयात करे। रूस का कच्चा तेल काफी भारी और Pakistan के पास इस तरह के कच्चे तेल को रिफाइन करने की तकनीक ही नहीं है। इसे लेकर दोनों देश इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि रूस Pakistan को मिश्रित तेल निर्यात करेगा। Pakistan के अखबार the express Tribune को सूत्रों ने जानकारी दी है कि Pakistan रूस के बीच तेल समझौते को लेकर विश्वास की कमी है। रूस ने हाल ही में Pakistan पर संदेह जताया है कि वो तेल समझौते को लेकर गंभीर नहीं है। दोनों देशों के बीच हालिया बैठक में रूस ने Pakistan से कहा कि वो टेस्ट के लिए पहले तेल की एक ही कार्गो को आयात करे। सूत्र कहते हैं कि रूस Pakistan को मिश्रित कच्चा तेल देने को राजी तो है। बताया जा रहा है कि इस साल के अप्रैल तक Pakistan को रूसी कच्चे तेल की एक कार्गो मिल जाएगी। इससे दोनों देशों के बीच तेल को लेकर एक बड़े समझौते का रास्ता खुल सकता है। Pakistan में डॉलर की भारी किल्लत भी है, जिसे देखते हुए उसे रूसी कच्चे तेल के भुगतान में भारी चुनौती होने वाली है। इससे पहले एक विदेशी कंपनी ने Pakistan के रिफाइनरी को रूसी कच्चे तेल की खरीदारी की पेशकश की थी, लेकिन पाकिस्तानी बैंकों ने डॉलर की कमी को देखते हुए रूसी तेल के भुगतान से इनकार कर दिया। अब रूस डॉलर के बजाय तीन दूसरी मुद्राओं में पैसे लेने के लिए सहमत है। Pakistan अब रूसी तेल का भुगतान रूसी रूबल, चीनी येन और संयुक्त अरब अमीरात के दिरहम में कर सकता है। सूत्र कहते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ Pakistan और रूस के केंद्रीय बैंक इन तीन मुद्राओं में तेल आयात के लिए भुगतान तंत्र पर विचार कर रहे हैं। सूत्रों ने बताया है कि Pakistan ने एक नई एस पी वी कंपनी बनाने की योजना बनाई है। यह कंपनी पाकिस्तानी रिफाइनरियों द्वारा रूसी कच्चे तेल के आयात की देखरेख करेगी। इस कंपनी पर पाकिस्तानी सरकार का अधिकार होगा। यूक्रेन पर रूसी हमले को लेकर पश्चिमी देशों ने रूसी तेल पर price cap लगाया था। दिसंबर की शुरुआत में पश्चिमी देशों ने तय किया था कि समुद्र के रास्ते निर्यात किए जाने वाले रूसी तेल की कीमत साठ अरब डॉलर से अधिक नहीं होगी। Pakistan इसी price cap के अधीन रूस से तेल खरीदना चाहता था। अमेरिका Pakistan के फैसले पर राजी भी था, लेकिन रूस ने इससे इनकार कर दिया। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने price cap के घोषणा के बाद कही थी कि वो उन देशों को रूसी तेल आयात नहीं करेंगे जो price cap के अधीन तेल आयात करना चाहते हैं। अब आगे जाकर ये रास्ता Pakistan और रूस के बीच तेल आयात का खुल तो गया है, लेकिन सवाल जस का तस बना हुआ है कि क्या Pakistan में अभी इतने पैसे हैं कि वो रूसी तेल की भरपूर खरीदारी कर सके। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत तक।